हेलो गाइस, वेलकम टू मैं चैनल, मैं नाम सचिन सिंग है, तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा जैए में 2021 का registration date, exam date, exam pattern और cut-off के बारे में, तो ये वीडियो बहुत ही important है आपके लिए, तो इसको सुरू से लेके last तक देखेगा, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले इस चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे, तो चलिए वीडियो सुरू करत हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जेए के बारे में, और जेए का full form है Joint Entrance Exam, और ये Government of India के अंडर में आता है, और इसको operate करता है NTA, जिसका full form है National Test Agency, जेए को दो पार्ट में divide के जाता है, पहला जेए मेंस और दूसरा जेए एडवांस, जेए मेंस को clear करने से आप को IITS मिलेगा, और इसका mode of exam online होता है, यानि आप लोग इसमें online exam देते हो, और इसमें multiple 24 questions आते हैं, और हर साल लगभख 13,00,00 students exam देते हैं, जेए मेंस का, तो normally every year जेए मेंस का दो एटेप होता है, पहला January में दूसरा, अपरिल में, लेकिन 2021 के जेए का exam में थोवा डीली हो क्योंकि Corona के कारण सबका preparation नहीं हो पाया, और सारे इंसिटूट, जितने स्कूल, इंसिटूट सारे बंत है, इसलिए government थोवसा डीले करीगी exam को, तो NTA के डारेक्टर बिनीत जोसी ने ये बताया कि स्कूल reopen होने के बाद, और स्कूल जब confirm कर लेगा अपना annual exam, यानि board exam जब next year board का exam कब होगा, उसके बाद NTA ये confirm करेगा कि next year J का exam कब होगा, और J का exam का date कब है, तो आप मैं जो आप लोग का exam date और registration date बताऊंगा, ये बहुत important है, क्योंकि इसको भी NTA ने design किया है, तो ये बहुत ही important है, तो इसको अच्छे से सुनिएगा, सबसे पहले हम लोग first attempt के registration date है, second week of November, second week of November, last registration date है, last week of December, last week of December, और आप लोग का first attempt का admit card मिलेगा, second week of January, second week of January, और first attempt का exam date है, last week of February, last week of February, तो second attempt का registration date है, first week of March, first week of March, और इसका last registration date है, first week of April, first week of April, और आप लोग का admit card मिलेगा, third week of April, third week of April, और इसका exam date है, second week of May, second week of May, तो ये था importance date, day mean 2021 का, चलिए अब हम लोग बात करते हैं, exam pattern के बारे में, तो आप लोग के यहाँ पर तीन subject मिलता है, math, physics, chemistry, तो total numbers of questions रहते हैं, 75, यानि math में 25 questions, physics में 25 questions, और chemistry में 25 questions, यानि total 75 questions आप लोग को मिलेंगे, जही means के paper में, और total marks के बारे में बात करें, तो आप लोग को मिलेंगे 300, यानि math के 100, physics के 100, और chemistry के 100, total 300, आपको इसमें total marks मिलेगा, आप लोग के एक paper में 25 questions मिलता है, जिसमें say 20 questions, multiple choice questions रहते हैं, जिसका 4 option रहता है, जिसमें 1 सही रहता है, और बाकी 5 जो रहते हैं, वो integers type questions रहते हैं, उसमें आप लोग को integers यानि numbers में आप लोग को answer लिखना रहता है, उसमें कोई option नहीं रहता है, तो marks का बात करें, तो आप लोग का answer अगर सही हुआ, तो आप लोग को plus 4 मिलेगा, और अगर आप लोग का answer गलत हुआ, तो आप ल negative marks सिर्फ जो 20 questions रहते हैं, जो multiple choice questions रहते हैं, उसमें आप लोग को negative marks मिलेगा, आप लोग का exam fully computer based होगा, यानि online exam होगा, और आप लोग को हर एक paper में 1 घंटा मिलेगा, यानि total timing रहता है 3 hour, आप लोग का 3 घंटे का exam रहता है, तो अब मैं आप लोग का बता हुआ कि कितना easy question question आता है, और कितना hard question आता है, तो सबसे पहले बात करते हैं, chemistry का, तो chemistry का tough 4 question आता है, और medium 11 question आता है, और easy 10 question आता है, यानि total 25 question हो गया, और अब बात करते हैं, mathematics यानि math का, math का 2 tough question रहता है, और 10 medium questions रहता है, और 13 easy question, total 25 question, और अब बात करते हैं, physics का, तो physics में 2 tough question रहता है, 7 आप मिडियम रहता है और 16 एजी रहता है और टोटल 25 हो गया और टोटल नमर्स आफ कोशन्स हो गया आपका 75 तो अगर हम लोग कटफ का बात करें तो 2021 का कटफ अफकोर्स कम होगा हर एक साल के मुकाबले क्योंकि इस साल प्रिप्रेशन सबका एवरेज है कोरोना के कारण तो इस बार गोवर्मेंट ने कटफ कम रखा है तो 70 के नीचे यानि 70 के बिलो कटफ रहेगा आप लोग का अभी तक यह कंफर्म नहीं हुआ है इसलिए मैं आप लो पोजिशन हो तो आप इंस्टागराम में भी मैसेज कर सकते हो तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई